लो दोस्तो स्वागत आपका एक और नहीं वीडियो में तो दोस्तो आज बात करने वाले हैं YouTube के कुछ फीचर के बारे में जो भी YouTube ने हाली में अपडेट्स में इंक्लूड करें तो दोस्तो तो सबसे पहले मैं आपको YouTube का जो ओल्ल एप यानि कि जो ओल्ड वर्जिन है वो शो कर देता हूं तो यह कुछ इस तरीके का ओल्ड वर्जिन का इंटरफेस आता है और इस तरीके के इसके इंदर फीचर्स है तो मैं आपको इसका जो निवर वर्जिन है जो हाली में YouTube ने भी अपडेट किया है मैं वह आपको शो कर देता हूं कि यह कुछ इस तरीके का है तो यह पर सबसे पहले ही जैसे कि आप यहां पर दोनों के difference में देख सकते हैं दोनों के interface में यहां पर यह कुछ रेड और वाइट में आ यहां पर यूट्यूब ने इस तरीके से डिजाइन रिफ्रेश्मेंट किया है कुछ तो यह पहला फीचर जो यूट्यूब ने इंक्लूड किया है जो काफी कैची लगा और काफी बैटर भी लगा बट मेरे साब से यूट्यूब का जो यह लोगो यह कुछ साही नित इस अंदर आप यहां पर एक फीचर देख सकते हैं दोनों वीडियो में आके तो यहां पर आपको आप्शन मिलता है 360 वी होगा और सिंपली बट इस इधर की तरफ आपको एक न्यू अप्शन देखने को मिलता है जो हाली में यूट्यूब ने अपनी अप्ट में अपडेट कि जिए वह प्लेबेक स्पीड यहां पर आप व्यूट्यूब की वीडियो को स्लो भी कर सकते हैं और स्पीड़ी भी बढ़ा सकते हैं जयानकि मैं आपको यह 0.25 की स्पीड पर आपको वीडियो प्लेग करके दिखाता हूं यह तो यह कुछ इस तरिकी वीडियो प्लेगी तो इस तरीके से आप YouTube की वीडियो इसकी स्पीड को अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं जैसे कि आप कोई YouTube की वीडियो है चल रही है आप देख रहे हैं उसको आपको कोई पार्ट पसंद नहीं आ रहा है आप उसको skip करना चाहते हैं बट वो कहीं न कहीं important है तो आप उसको fast forward करके उसको आगे निकाल सकते हैं तो इस टाइप से YouTube ने यह फीचर ने लोड किया है मेरे को नहीं पता यह कितना helpful होगा बट हाँ YouTube ने फीचर ने लोड कर दिया है तो उम्मीद करता हूं आपको यह छोटी वीडियो अच्छे लगी होगी और मेरे को कमेंट सेक्शन में हुआ